हेलो दोस्तों, राजू वर्मा इलेक्ट्रॉनिक्स में आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। और आज का मेरा टॉपिक है स्पीकर प्रोटेक्शन किट। ये क्या होता है, इसका वायरिंग कैसे किया जाता है और इसको लगाना क्यों ज़रूरी होता है और इसको नहीं लगाएंगे तो क्या होगा हमारे स्पीकर को या हमारे एम्पली को, वो सारे बात आज मैं बताने वाला हूँ, क्लियर करने वाला हूँ। तो मेरा वीडियो आप शुरू से लेकर अंत तक देखें। आज का वीडियो काफ़ी मज़ेदार होने वाला है क्योंकि आज आपके जितने भी डाउट्स हैं वो सारे क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। तो यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए बात करते हैं फटाफट। एक्चुअल में स्पीकर प्रोटेक्शन क्या होता है इसके बारे में मैं बताता हूँ और इसको लगाना क्यों ज़रूरी होता है। देखिए, कभी आप यदि रिपेयर करते होंगे या तो नए बंदा है कोई तो उसको थोड़ी सी समझ में नहीं आएगा, उसको दो तीन बार मेरा ये वीडियो देखना पड़ेगा। और जो इस क्षेत्र में काम करते हैं उन लोगों को बताने की कोई आवश्यकता नहीं है, उन लोग जानते हैं इसको लगाना क्यों ज़रूरी होता है। तो चलिए मैं बात करता हूँ, इसको नहीं लगाएंगे तो क्या होगा, लगाएंगे तो क्या होगा। आ, कई एम्पलीफायर में आप देखे होंगे, आप जब भी मेन पावर सप्लाई कार्ड को देते हैं, ठीक है, तो एक कट सी आवाज़ आती है। आ, आप स्विच ऑन करेंगे तो कट सी आवाज़ आती है। यदि आप बंद भी करेंगे फिर भी कट सी आवाज़ आएगी। सभी एम्पलीफायर में नहीं होता है, आ, क्योंकि पावर स्टेज को पीएफ वगैरह लगा के कुछ रिले डाल के उसको बनाना पड़ता है, तो ये सब प्रॉब्लम नहीं होता। और तो इसी के बारे में पहले बता देता हूँ। ये जैसे कि आपका स्पीकर प्रोटेक्शन किट नहीं लगा है तो ये सारे प्रॉब्लम आपके एम्पलीफायर में आएगा ऑन करने पर और ऑफ करने पर। तो ये किट डालेंगे तो ये क्या करेगा, जैसे कि हम एम्पलीफायर को बंद करते हैं तो फट से कट कर देगा, तो आपका कट की आवाज़ नहीं आएगा स्पीकर में। ये फर्स्ट हो गया। और सेकंड ये है कि आप ऑन करते हैं, ठीक है, ऑन करते हैं तो ये थोड़ा सा लेट में स्टार्ट होगा, ठीक है। तो जब तक आपका ऑन हो करेंगे तब आप करीबन ये रिले आपका समय लेगा करीबन पंद्रह बीस सेकेंड, तब तक आपका कैपेसिटर चार्ज हो जाएगा, ठीक है। और जो कट सी आवाज़ आती है वो डायरेक्ट पड़ती है स्पीकर पे, ठीक है ना, तो कट सी आवाज़ आती है तो ये अपना समय लेगा पंद्रह सेकेंड बीस सेकेंड। ये वो वाला रिले नहीं है, लेकिन मेरे पास वो भी स्पीकर प्रोटेक्शन है। स्पीकर प्रोटेक्शन दो तीन प्रकार की होती है, ठीक है ना। एक होती है जैसे कि हमारा एमीटर पे सप्लाई आ जाती है, जैसे कि ड्राइवर सेक्शन में आपका फॉल्ट आ गया, ठीक है। और यदि आपका आउटपुट स्टेज का कोई ट्रांसफार्म सॉरी ट्रांजिस्टर शॉर्ट हो जाता है तो सप्लाई आना शुरू हो जाती है, सप्लाई आना शुरू हो जाती है। तो उस कंडीशन में क्या करता है, ये कट कर देता है, स्टार्ट ही नहीं होगा ये, ठीक है। तो आपका स्पीकर बच जाएगा, जलेगा नहीं। तो ये होती है कि प्रोटेक्शन किट लगाने से ये फ़ायदा मिलती है अपन को, ठीक है। तो चलिए इसके बारे में बात करते हैं। यहाँ मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये देखिए ग्राउंड और 12 वोल्ट की सप्लाई है। यहाँ पर आपको डीसी सप्लाई देना है, ना कि एसी, क्योंकि एसी देने के लिए यहाँ पर फोर रेक्टिफायर, ब्रिज रेक्टिफायर होते, तब हम जाके इसको एसी की सप्लाई देते, ठीक है। तो वो तो नहीं है, तो डायरेक्ट हम इसको डीसी की सप्लाई देंगे, ठीक है। यहाँ फाइनल हो गया। और यहाँ आ जाते हैं amp out, PSU ground, speaker ground, speaker out. तो हमारा एमीटर से जो आएगा, ठीक है, वो सीधा यहाँ कनेक्शन हो जाएगा, यहाँ ग्राउंड, यहाँ से ग्राउंड आउट और यहाँ से स्पीकर के लिए आउट, वो सीधा फिर आपका ट्रांसफार्मर में चला जाएगा, ठीक है। और इसके बारे में मैं आपको सर्किट डायग्राम बना के दिखाता हूँ। पहले इसके बारे में और कुछ कुछ बता दूँ। ये रहा जोबल नेटवर्क बोलते हैं इसको, ये रिले कट ऑफ करने के लिए, ठीक है। ये कंपोनेंट्स लगा हुआ है। ये बहुत ही इजीली स्पीकर प्रोटेक्शन किट है, कोई ज़्यादा इसमें वायरिंग वगैरह नहीं है, केवल यहाँ सप्लाई देना है, यहाँ से इन लेना है, यहाँ से आउट लेना है, ठीक है। तो चलिए इसको मैं साइड कर देता हूँ और मैं सर्किट डायग्राम के थ्रू आप लोगों का लोगों को समझाता हूँ। तो मैं ये बना के रखा हूँ, ये देख सकते हैं आप, इसको जूम करता हूँ ऐसे, ठीक है। तो पेन कहाँ गया, ये देखिए, ये पॉइंट तैंतीस ओम, ये पॉइंट में होता है ना, आपको तैंतीस ओम नहीं लगाने हैं, ठीक है। पॉइंट तैंतीस या टू होगा या फाइव होगा या बाईस होगा या सैंतालीस होगा, पॉइंट में होना चाहिए, वो लग जाएगा। ये सारे एक ही होते हैं, ठीक है। कई लोग मेरे को कमेंट कर करके पूछते हैं सर कि मीटर में जो रेजिस्टेंस लगा रहता है वो कितने वैल्यू का लगाएं, अपने पास मार्केट में अवेलेबल नहीं हो रहा है, तो उसको मैं बता दूं पॉइंट में होना चाहिए, फाइव होगा, टेन होगा या इलेवन होगा या पंद्रह होगा या ट्वेंटी होगा या पच्चीस होगा या बाईस होगा, सभी का मतलब एक ही है, आप कोई से भी लगा सकते हो, ठीक है। और पा, और पाँच वाट में रहेगा ये, ठीक है।
पॉइंट तैंतीस ओम पाँच वाट, ये सारे रजिस्टेंस है, ठीक है। रजिस्टेंस कहाँ लगता है, ट्रांजिस्टर के एमीटर। और यहाँ से ये आउट होके सीधा देखिए, यहाँ से आउट होके सीधा ये प्रोटेक्शन किट में जा रहा है, ठीक है। या और एक ग्राउंड है, ठीक है, बोर्ड से आपको ग्राउंड देना पड़ेगा। और ये एक ग्राउंड, ठीक है, ये भी ग्राउंड है। और ये एक यहाँ से आउट होके सीधा ट्रांसफार्मर में जा रहा है। अब ट्रांसफार्मर से आपको बॉक्स लगाने हैं, यहाँ से आउट हो गया टू ओम्स फोर ओम्स सत्तर वोल्ट सौ वोल्ट, ठीक है, यहाँ टू ट्रांसफार्मर। और अभी अभी मेरे को एक वीडियो देखकर एक बंदे ने बहुत मेरे से रिक्वेस्ट की थी कि सर ये वाला मेरे पास सर्किट डायग्राम है, इसमें अपन लोग ट्रांसफार्मर कैसे लगाएं प्लस प्रोटेक्शन किट कैसे लगाएं। तो प्रोटेक्शन देखिए, ये मीटर से सीधा आके प्रोटेक्शन में जाएगा और प्रोटेक्शन से आके सीधा आपका ट्रांसफार्मर में लग जाएगा, ठीक है। यदि आप इसको लगाना नहीं चाहते, ट्रांसफार्मर को लगाना नहीं चाहते, तो सीधा आपको यहाँ से स्पीकर आउट के लिए जाएगा। ये पॉइंट आप कट कर देंगे, ठीक है। एमीटर से सीधा आपका ये प्रोटेक्शन किट में जाएगा और यहाँ से सीधा आपको कट कर देना है सीधा स्पीकर के लिए, ठीक है। यदि आप इस प्रकार का वायरिंग कर दिए, यदि आपको स्पीकर प्रोटेक्शन नहीं लगाना है, डायरेक्ट यहाँ से मीटर से ट्रांसफार्मर डालने हैं, तो यहाँ से कट हो जाएगा, ये वायर जाके सीधा हम यहाँ जोड़ देंगे, ठीक है। जो लोगों को समझ में नहीं आया वीडियो दो तीन बार देखें, समझ में आ जाएगा। तो बस इतना ही है और कुछ नहीं है इसमें। तो मैं आशा करता हूँ आज का मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगेगा, समझ में आ गया होगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।